गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए कुछ उपाय ऐसे हैं जिन्हें आप कभी भी किसी भी दिन करते हैं तो परिवार में पति हों, बच्चे हों, स्वयं आप हों, क्रोध कम होता है। गलत संगत किसी की हो रही है तो वह पूर्ण रूप से ठीक रास्ते पर आता है। बेटा बेटी कहना नहीं मानते, पढ़ाई में मन नहीं लगाते, पति भी बिल्कुल भी जो है आपके कहे अनुसार नहीं चलते, विपरीत चलते हैं। परिवार में कलह कलेश की स्थिति उस व्यक्ति की वजह से है। तो आप सभी को इन उपायों को कभी भी किसी भी शुभ तिथि में कर लेना चाहिए। आप किसी भी सोमवार, मंगलवार, अमावस्या, पूर्णिमा, प्रदोष, कोई ना कोई श्रेष्ठ तिथि जब आपके पास समय हो, आप प्रयत्न करें इन उपायों को कर सके। देखिए जी, कोई पैसा समय लगता नहीं है, चलते फिरते इन कार्यों को करना है और परिणाम सुखद ही मिलते हैं। इनका संबंध नवग्रहों से भी होता है। तो देर न करते हुए आरंभ करते हैं और पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा और उस व्यक्ति के साथ शेयर कर दीजिए जिसको इसकी आवश्यकता है। भले ही आप करें या स्वयं आपके माता-पिता आपके लिए करें या कोई भी व्यक्ति करे, सुखद परिणाम ही मिलेंगे। जो पहला उपाय है वह चावल की पोटली वाला है। कई भक्तजनों ने इसे किया होगा। स्क्रीन पर मैंने फ़ोटो दिखाया है, यह वीडियो मैंने इंस्टाग्राम पर देखा तो मैंने पाया कि यह आपके साथ मुझे शेयर करना चाहिए। गुरुजी इसमें स्पष्ट स्वरूप में कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि जिस व्यक्ति को क्रोध आता है, गलत संगत उसकी हो गई है, चिड़चिड़ स्वभाव या रोग से वह ग्रस्त हो गया है, कहीं ना कहीं जो चावल हैं और जो है इसमें जो कपड़ा प्रयोग में होगा उसका संबंध चंद्र चंद्रमा से होता है। चावल का सफ़ेद रंग की धातु का चंद्रमा मन और मस्तिष्क का कारक होता है। कहीं ना कहीं ऐसी मान्यता है चंद्रमा की स्थिति कुंडली में कमजोर या अच्छी अवस्था में नहीं तो होती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति स्वयं पर काबू नहीं कर पाता है। तो ऐसी स्थिति में आप सभी को इस उपाय को किसी भी दिन कर लेना है। शंभेश्वर महादेव का नाम लेकर आपको एक मुट्ठी चावल लेने हैं और आपको एक छोटा सा लाल कपड़ा लेना है। लाल कपड़े का संबंध किससे होता है? मंगल ग्रह से होता है। मंगल ग्रह अगर क्रूर अवस्था में है तो विवाह की अड़चन आएंगी, विवाह हो भी जाएगा तो पति पत्नी में कहीं ना कहीं विवाद की स्थिति होगी। क्रोध ही अधिक होता है व्यक्ति अगर वह जो है मंगल ग्रह के दोषों से जूझ रहा होता है, कहीं ना कहीं व्यक्ति के रक्त संबंधी परेशानी होती है, पिता से कम बनते हैं, ऐसा ज्योतिष में वर्णित है। तो शंभेश्वर महादेव का नाम लेते हुए आप सभी को एक छोटा सा लाल कपड़ा लेना है। हालांकि आप पीला सफ़ेद कोई भी हो ले सकते हैं, परंतु लाल इसमें ज़्यादा शुभकारी होता है। गुरुजी ने लाल कपड़े का ऐसा कुछ नहीं, गुरुजी ने सिर्फ इतना कहा कि आप एक कपड़ा ले लीजिए, परंतु इसे विधान से किया जाए तो कहीं ना कहीं दुष्परिणाम तो होने हैं ही नहीं। तो आप एक कपड़ा ले लीजिए, उसमें एक मुट्ठी चावल रख लीजिए, शंभेश्वर महादेव का नाम लेकर एक छोटी सी पोटली स्वरूप में इसे बना लीजिए। कभी भी किसी भी दिन जो व्यक्ति क्रोधी है, गुस्सैल है, कहना नहीं मानता, गलत संगत, मीट मांस का सेवन करता है, उसके हाथ का स्पर्श कराकर, उसे टच कराकर आप सभी इसे ले जाकर विशेष तौर पर जो है आवश्यक रूप से महादेव के मंदिर में छोड़कर आ जाइए। समर्पित नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है। आपको सिर्फ वहाँ छोड़कर आ जाना है। जिस व्यक्ति को इसकी आवश्यकता होगी या पंडित जी को जैसा लगे वह उस स्वरूप में उसे कर लेंगे।
किसी भी मंदिर में किसी भी समय सुबह से लेकर रात्रि तक कर सकते हैं। ज़रूर से स्पर्श कराना है, इस बात का ध्यान रखना है। भले ही सोते हुए अवस्था में स्पर्श करा लीजिए या कैसे भी कर लीजिए, उसे किसी चीज़ से बांध लीजिएगा, नहीं तो चावल बिखरेंगे तो अच्छा नहीं माना जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ भी रखना नहीं है, कुछ भी नहीं चढ़ाना है, बस कपड़ा लेना है। मैं एक मुट्ठी चावल स्तंभेश्वर महादेव का नाम लेकर उस व्यक्ति का स्पर्श कराकर यह वीडियो आप सुनकर समझकर कर सकते हैं। इसमें इतनी सी ही बात कही गई है जो कि बहुत सरल है और की जा सकती है। तो हमने बात कर ली प्रथम उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे उपाय की। दूसरा उपाय रुद्राक्ष, जो कि महादेव और माँ पार्वती का सुंदर स्वरूप है और इस कलयुग में महादेव का अंश के रूप में हमारे घर घर में विराजमान है। गुरु जी द्वारा प्रदत्त रुद्राक्ष आपके पास है तो अति उत्तम है, नहीं तो आपके घर पर जो जाप की माला होती है वह भी आप ले सकते हैं। कोई सा भी रुद्राक्ष आप ले लीजिए, ठीक है। कभी भी किसी भी दिन से शुरू करें इस कार्य को करना। आप थोड़ा सा नियम से कीजिएगा, थोड़ा सा समझ के सोच कर और साथ ही थोड़ा सा जो है जिसे कहते हैं पेशेंस, सब्र, उस स्वरूप में कीजिएगा। एकदम आज ही किया और आज ही मुझे परिणाम मिल गया, ऐसा संभव नहीं है। कोई भी दवाई भी काम करती है तो थोड़ा सा उससे समय लगता है। तो चीज़ों को ध्यान से समझ कर सोच कर पेशेंस, धैर्य के साथ कार्य कीजिएगा। आपको एक रुद्राक्ष ले लेना है। रुद्राक्ष कैसा भी हो, एक मुखी हो, पंचमुखी हो, चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसा है महादेव का स्वरूप है, उनकी बनाई हुई वस्तु है। तो रुद्राक्ष आपको ले लेना है। अपने मटके से आपको लेना है जल। जल जो है मटके से लेंगे तो पितरों का भी इसमें विशेष कृपा प्राप्त हो जाएगी। तो आपको अपनी पूजा के स्थल पर या घर की रसोई में कहीं भी जल का लोटा भरकर रख देना है। स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर रुद्राक्ष कितनी देर डालना है, पाँच, दस, सात, आठ मिनट जितना समय है आपके पास, जितनी देर आप पूजा की तैयारी करते हैं उतनी देर आप रुद्राक्ष उसमें डाल दीजिए। बाद में चम्मच की मदद से रुद्राक्ष निकाल दीजिए। अब आपको यह ले जाना है महादेव के मंदिर में। अब कभी-कभी आपके प्रश्न आते हैं, दीदी इसे क्या घर पर भी कर ले? घर पर करने का देखिए एक अपना विधान है, परंतु घर में कई बार प्राण प्रतिष्ठित और बहुत विशेष अभिमंत्रित महादेव शिवलिंग स्वरूप में हमारे घर पर नहीं विराजमान हो पाते हैं। ऐसी स्थिति में कोई भी उपाय हो उसकी सार्थकता तभी है जब वह मंदिर में किया जाए, क्योंकि लाखों भक्तों की वहाँ पर अपने आप में एक पॉजिटिव एनर्जी होती है, एक विश्वास होता है, महादेव के साथ एक अद्भुत अनुभूति होती है और साथ ही महादेव वहाँ मंत्रों की शक्ति से कई वर्षों से अभिमंत्रित है और साक्षात विराजमान है। तो आप सभी को क्या करना है कि विशेष तौर पर रुद्राक्ष को ले जाकर जाना है महादेव के मंदिर में। इसमें आप बारह ज्योतिर्लिंग का स्मरण करेंगे जब शिवलिंग पर जल चढ़ाएंगे, और या तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप करेंगे, या आप सभी जो है Shree Shivay नमस्तुभ्यम या नमः शिवाय ओम या पंचाक्षर षडाक्षर मंत्र कोई सा भी आता हो आपको वह बोलना है। तत्पश्चात आप सभी को सुंदर भाव सच्चे मन से शिवलिंग पर रुद्राक्ष मिश्रित जल चढ़ाना है बारह ज्योतिर्लिंग का ध्यान करते हुए।
तत्पश्चात आपको जो बारह ज्योतिर्लिंग का स्मरण करते हुए, मंत्रों का जाप करते हुए शिव मंदिर में आपने जल चढ़ाया है उसे आपको प्राप्त कर लेना है। प्राप्त करने के बाद आप सभी को जो है नियमित रूप से अपने बच्चे से या अपने पति से कहिए कि यह आपके लिए विशेष दवाई है, या तो किसी चीज़ में मिलाकर खिला दीजिए या वह अगर कहना मानते हैं तो उन्हें थोड़ा-थोड़ा पिलाना शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए, क्रोध हो, गलत संगत हो, दुर्व्यसन हो, चिड़चिड़ स्वभाव हो, क्रोधी व्यक्तित्व हो, हर तरफ से रोग परेशान कर रहा है तो उसका निदान होगा, इस बात की गारंटी है। लाखों पत्र गुरुजी के पास आते हैं और सभी व्यक्ति अपने मुख से पत्र नहीं भी लिख पाते हैं तो स्पष्ट स्वरूप में कहते हैं। तो भारी से भारी, देखिए सत्य को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, यह एकदम सत्य है, शास्त्रों में लिखा गया है। शिव महापुराण, शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल पीने से भारी से भारी मानसिक, शारीरिक और आर्थिक पीड़ा मिट जाती है। तो रुद्राक्ष मिश्रित जल की तो महिमा ही अलग है। तो आपको यह कार्य कर लेना चाहिए कभी भी किसी भी दिन से, तो विश्वास रखकर कीजिएगा और कम से कम ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ आठ जितना हो, बहुत अधिक थोड़ा संख्या में धैर्य के साथ करिएगा, लाभ मिलेगा। तो यह बात हो गई दूसरे उपाय की। बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। जैसे कि यह उपाय दीपक से संबंधित है, जिसमें गुरुजी कहते हैं अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर, किसका नाम लेना है? अवधूतेश्वर महादेव का नाम। तो कमेंट्स में लिख दीजिए अवधूतेश्वर महादेव की जय, या जो भी आपको महादेव का मंत्र स्मरण हो रहा हो वीडियो सुनते हुए वह लिख दीजिए। और मुझसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं या कोई ज्योतिष राय लेना चाहते हैं तो मैंने अपने दूसरे चैनल पर अपना व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, अगर आप कहेंगे तो मैं आपको भी प्रोवाइड करा दूंगी। मेरी टीम द्वारा आप ज्योतिष जानकारी कोई से भी ले सकते हैं। तो आप सभी को मैं उपाय की तरफ बढ़ते हैं जो कि दीपक से संबंधित है। दीपक आप सभी को जो है विशेष तौर पर इसमें आटे का ही बनाना है। अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना है। गुरुजी कहते हैं आटे के दीपक के कई उपाय हैं जो गुरुजी के हैं अवधूतेश्वर महादेव से संबंधित। एक तो नवमी का उपाय है, आप जानते होंगे, एक शिव मंदिर की चौखट का है, एक शिव मंदिर जो है विशेष तौर पर चौराहे वाला है, एक दरवाजे वाला है। तो ये आपने सुने होंगे, लंबे समय से गुरुजी द्वारा लिखी गई किताबें हैं, उनके जो है कथा है, तो उनमें से ही अद्भुत परिणाम इनके मिलते हैं। यह उपाय अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर दीपक बनाने का है, जिसमें आपको या तो तिल का तेल भरना है या घी भर लेना है, इच्छा आपकी है। जो व्यक्ति बीमार है, हठीला है, रोगीला है और दुर्व्यसनी है या हर स्वरूप से हाथ से निकल रहा है, उसके ऊपर से इक्कीस बार उतारा कर लेना है। अवधूत स्वरूप महादेव का स्मरण करना है, अवधूतेश्वर महादेव, और इसे ले जाकर किसी भी चौराहे पर आपको प्रज्वलित कर कर आ जाना है। किसी कारण से चौराहे पर प्रज्वलित नहीं कर सकते हैं तो शिव मंदिर की चौखट पर इसे प्रज्वलित कर कर आ जाइएगा। यकीन मानिए, जिस व्यक्ति के ऊपर से आपने अवधूतेश्वर महादेव के नाम से उतारा कर रखा है, उसके पीड़ा शंका समाधान का निदान हो जाएगा और उसके जीवन में एक अलग ही तरह की बरकत आना आरंभ हो जाएगी। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट संकट पीड़ा से जूझ रहे हैं, तो यह उपाय अपने आप में एक चमत्कार है। करके देखिएगा, कैसी भी पीड़ा हो, शंका हो, दुख तकलीफ हो, निश्चित रूप से उसमें आराम आना प्रारंभ हो जाएगा। तो यह बात हो गई सुंदर उपाय की। अब आप सभी को बताते हुए चलें, अन्य उपाय, हालांकि मैंने कई बार आप सभी को यह वीडियो प्रसारित करके दिया है, फिर भी आज बारी है तो बात कर ली जाए। आप सभी को लेना है चंदन। चंदन आप पीला चंदन ले सकते हैं, लाल चंदन ले सकते हैं, आपकी इच्छा है। प्रभु के नाम मंत्र का स्मरण करते हुए अगर आप माता या बच्चे के पिता कोई भी शिव मंदिर में जाकर लाल या पीले जो है चंदन का लेपन शिवलिंग पर करते हैं और उस लेपन को थोड़ा सा घर ले आते हैं और उसका अपने बच्चे या अपने पति के मस्तक पर तिलक या गले में या कहीं भी कान के पीछे उस चंदन को लगाना शुरू करते हैं, तो चंदन की जो है जो प्रकृति होती है वह शीतल होती है, तो ठंडे स्वरूप में आपके मस्तिष्क को, तन बदन को वह रोगों से मुक्त करेगा और क्रोध स्वयं ही शांत होगा। हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, जीवन में हर स्वरूप में रोग से प्रभावित है, क्रोध और दुर्व्यसन से परेशान है, तो शिवलिंग पर चढ़ाया गया चंदन आप लेकर आइए, अपने हाथ से सुंदर श्रृंगार कर कर महादेव के नेत्र, त्रिपुंड, महादेव का सुंदर श्रृंगार करें उस चंदन से। फिर वही हाथ आप अपने साथ लेकर नियमित रूप से पंद्रह बीस दिन इस चंदन का मस्तक पर लगाना आरंभ करें। फिर देखिए कैसे बच्चे का क्रोध कम होना आरंभ हो जाता है। बच्चे के जो है जहाँ पर अधिकतर समय वह व्यतीत करता है वहाँ पर भी एक बिंदी लगा सकते हैं, निश्चित ही इससे लाभ मिलेगा। इस तरह से जानकारी थी, कमेंट्स में लिख दीजिए। हर हर महादेव, जय शिव शंभू।